नमस्कार दोस्तों, आइए आज कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न ले रहे हैं जो विभिन्न परीक्षाओं में अक्सर पूछे जाते हैं। ये प्रश्न है पौधों, फसलों आदि पौधे के किस भाग का हम प्रयोग भोजन, मसालों या औषधि के रूप में करते हैं। ये प्रश्न किसी एक जगह आपको किसी टेक्स्ट बुक में शायद ना मिले, इसलिए हमने इसको अपने अथक प्रयास से इसको इकट्ठा आप लोगों के सामने प्रस्तुत करने का प्रयास किया है। तो आइए शुरू करते हैं। पहला है, दालचीनी पेड़ के किस भाग से प्राप्त की जाती है? दिए गए विकल्पों में इसका सही उत्तर है विकल्प डी, छाल। अगला है, समान प्रयोग में आने वाला मसाला लौंग कहाँ से प्राप्त होता है? तो इसका सही उत्तर है विकल्प सी, फूल की कली। अगला है, मॉर्फिन किससे प्राप्त होता है? मॉर्फिन किससे प्राप्त होता है? इसका सही उत्तर है विकल्प ए, पुष्पकली या कैप्सूल। नेक्स्ट है, पौधों के किस भाग से केसर प्राप्त की जाती है? इसका सही उत्तर है विकल्प डी, रंध या स्टिग्मा से। नेक्स्ट है, कत्था प्राप्त होता है। कत्था जो पान में प्रयुक्त होता है, कत्था प्राप्त होता है। पौधे के किस भाग से कत्था प्राप्त होता है? इसका सही उत्तर है विकल्प बी, छाल से। अगला है, कासनी या चिकोरी निकाला जाता है। इसका सही उत्तर है विकल्प ए, जड़ से। आगे है, सिनकोना के किस भाग से दवा मिलती है? यानी सिनकोना से मलेरिया की दवा कुनैन बनाई जाती है, तो ये प्राप्त होती है विकल्प सी, छाल से। नेक्स्ट है, अफीम प्राप्त होता है। अफीम प्राप्त होता है, इसका सही उत्तर है विकल्प डी, पके फल के लेटेक्स से। अगला है, निम्न रेशों में कौन पौधे के तने का उत्पाद नहीं है? चार विकल्पों में इसका सही उत्तर है विकल्प डी, कपास। कपास पौधे के बीज से प्राप्त होता है। अगला है, इसबगोल के किस भाग का उपयोग उपचार में किया जाता है? तो इस इसबगोल जो होता है वो पौधे के किस भाग से बनाई जाती है? इसका सही उत्तर है विकल्प डी, बीज से। नेक्स्ट है, हशीश पौधे के किस भाग से प्राप्त की जाती है? हशीश, इसका सही उत्तर होगा विकल्प डी, तने तथा नर पुष्प के निस्राव से। नेक्स्ट है, हींग पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? तो हींग प्राप्त होता है। दिए गए विकल्पों में सही उत्तर है विकल्प ए, जड़ से। अगला है, पौधे के किस भाग से चाय प्राप्त की जाती है? इसका सही उत्तर है विकल्प बी। इसका सही उत्तर है विकल्प बी, पत्ती से। नेक्स्ट है, यह है कहवा के किस भाग से कॉफी प्राप्त किया जाता है? कहवा के किस भाग से कॉफी प्राप्त किया जाता है? इसका सही उत्तर है विकल्प सी, कहवा भुने हुए कॉफी, कॉफी जो है कहवा के भुने हुए बीज से प्राप्त की जाती है। तो ये था आज का महत्वपूर्ण प्रश्न जो वस्तुनिष्ठ प्रकार के थे। आप लोग इसका अभ्यास करें और अक्सर ही परीक्षाओं में आपको ये प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो अगर इस प्रकार के प्रश्न आपको पसंद आ रहे हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए तथा बेल आइकन को प्रेस करिए कि जैसा ही कोई नया वीडियो मैं डालूं आपको नोटिफिकेशन मिल सके और आप इसका लाभ उठा सकें।